नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शर्मा अंग्रीश आपका स्वागत करता हूं super coaching judiciary by Testbook. और हम आज आप लोगों के लिए यहां पर नवंबर 2023 की लैंडमार्क जजमेंट यहां पर लेकर आए हैं। सो दोस्तों, हेलो इंद्रजीत, हेलो रजनीश जी, रजनीश जी कैसे हैं आप? सो हम यहां पर आज आप लोगों के लिए लैंडमार्क जजमेंट जो नवंबर मंथ की थी वो कवर करा रहे हैं। अगर आप ऑलरेडी हमारे साथ कनेक्टेड रहते हैं, रेगुलरली हमारे सेशंस अटेंड करते हैं, तो आप जानते होंगे इससे पहले मैं अक्टूबर मंथ की लैंडमार्क Judgments ऑलरेडी कवर करा चुका हूं। अगर कल आप मेरे साथ कनेक्टेड होंगे तो आप जानते होंगे कि नवंबर मंथ का पहला सेशन मैं लेकर आया था और आज इसका ये लास्ट सेशन होने वाला है, यानी कि इसका पार्ट टू होने वाला है, जहां पर आप लोगों के लिए जितनी भी लैंडमार्क जजमेंट थी नवंबर मंथ की जो इंपॉर्टेंट है अपकमिंग एग्जामिनेशन में, वो मैं यहां पर आपको कवर करा रहा हूं। इसके बाद 2023 के इंपॉर्टेंट सेशन आएंगे, यानी कि 2023 में जितनी भी लैंडमार्क Judgments आई हैं वो हम यहां पर आपको ए टू जेड कवर करा देंगे, यानी कि जजमेंट वाला सेक्शन आपका कंप्लीट हो जाएगा, आपको परेशानी नहीं करनी, बस हमारे साथ रेगुलरली वाईटी सेशन अटेंड करने हैं, कंप्लीट जानकारी आपको ए टू जेड मैं यहां पर देने वाला हूं। नाउ अगर आप ऑलरेडी जानते हो तो Testbook आप लोगों के लिए ये स्पेशल ऑफर लेकर आया है, जहां पर आप वाईटी सेशन यानी कि फ्री में सभी लैंडमार्क जजमेंट, चाहे नवंबर मंथ की हो, अक्टूबर की हो, अपकमिंग दिसंबर जो हमारे चल रहा है, जनवरी फरवरी 2023, complete A to Z judgment Testbook आप लोगों के लिए वाईटी सेशन में फ्री में प्रोवाइड कराता है। अगर कोई स्टूडेंट्स है जो जुडिशियल एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी बड़ा सुनहरा मौका है। पहला, यहां पर फाउंडेशन बैच स्टार्ट होने वाला है ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर से, जहां पर आप अपनी Preparation को बूस्ट अप करके अपने आप को एक प्रॉपर कैंडिडेट बना सकते हैं किसी भी स्टेट जुडिशियल एग्जामिनेशन में। सेकंड चीज, यहां पर आप लोगों के लिए काफी बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट भी लेकर आ रहा हूं मैं, जहां पर Testbook की टीम के साथ कंडक्ट होकर हम एक स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट कराएंगे, जहां पर आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। अब आखिरकार क्या होने वाला है स्कॉलरशिप टेस्ट में, ये मैं एक अपकमिंग वीडियो लेकर आ जाऊंगा। कल आपको यहां पर शॉर्ट्स मिल जाएंगे, उसमें आपको सभी जानकारी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। नाउ जो जो हमारे साथ कनेक्ट हो चुके हैं सबको वेरी वार्म नमस्कार। My name is Deepak Sharma Angrish और मैं Testbook पर कनेक्ट हुआ हूं आप लोगों की लीगल नॉलेज एनहेंस कराने के लिए। अब Those student who don't know me, my name is Deepak Sharma Angrish and I am presently practicing as an advocate, even though I am also working as a legal executive in Delhi based news channel. और मेरा एक खुद का यूट्यूब चैनल भी है फ्रेंड्स, जहां पर हमारी 3.5 लैक्स की यूट्यूब फैमिली है, जहां पर हम आप लोगों के लेटेस्ट लैंडमार्क जजमेंट कवर कराते हैं सिंपल सी सिंपल हिंदी लैंग्वेज में, जो जर्नल इश्यूज से रिलेटेड है। यहां पर हम अकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करा रहे हैं, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, और वहां पर जर्नल इश्यूज जो होते हैं उन चीजों को देखते हुए आप लोगों को जजमेंट्स कवर कराई जाती है। नाउ डिस्प्ले पर आपको दिखाई दे रहा है ये चैनल, ये टेलीग्राम चैनल मैंने बनाया है जो सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए है। फोकस रखें, सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए है जो जुडिशियल एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। यहां पर आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, आपको ऑनरेबल Supreme Court की जितनी भी लेटेस्ट जजमेंट्स आ रही हैं वो यहां पर फ्री में मैं प्रोवाइड करा देता हूं, पहली चीज। सेकंड चीज, जो भी जुडिशियल एग्जामिनेशन की Preparation कर रहे हैं उनके लिए यहां पर कोर्सेज लॉन्च किए जाते हैं जिसके अंदर मैक्सिमम डिस्काउंट यहां पर इस ग्रुप में उनको मिल जाता है। इसके अलावा मेरी क्लासेस कब कब होने वाली है, कब कब मैं लाइव आने वाला हूं, complete A to Z information यहां पर मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप लोगों की कोई भी क्वेरी है, आपके कोई भी क्वेश्चन है, तो आप डायरेक्टली इस टेलीग्राम ग्रुप में मुझे या हमारी Testbook टीम को कनेक्ट करके वहां पर मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, जहां पर हमारी टीम डायरेक्टली आप लोगों के साथ कनेक्ट होगी और आप लोगों के जो भी इश्यूज हैं उनको सोल्व आउट किया जाएगा। नाउ आज हम कवर करा रहे हैं, अगेन मैं बता दूं, नवंबर मंथ की लैंडमार्क जजमेंट, जिसका ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट मैं कल लेकर आ गया था और आज इसका सेकंड पार्ट मैं यहां पर आपको कवर करा रहा हूं। तो अब हम यहां से स्टार्ट करेंगे नवंबर 2023 पर जजमेंट। आप लोगों को क्या करना है, तुरंत इस सेशन को LIKE कर देना है, तुरंत यहां पर ज्यादा से ज्यादा लोगों तक SHARE कर देना है ताकि सभी लोग हमारे साथ कनेक्ट हो जाएं। एंड नाउ हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं Testbook हमारे ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल। अब हम आगे बढ़ते हैं। We all know that, again I am saying, आज हम नवंबर मंथ का जजमेंट्स का पार्ट टू लेकर आए हैं, जिसमें जितनी भी लैंडमार्क जजमेंट्स है मैं यहां पर आप लोगों को कवर करा रहा हूं। अगर आपको हमारे सेशन इंफॉर्मेटिव लगते हैं तो तुरंत LIKE कर दें और SHARE करना अनिवार्य है, क्योंकि जब तक सभी लोगों तक इंफॉर्मेशन नहीं पहुंचेगी कोई बेनिफिट नहीं है। अब ध्यान दीजिएगा, आपको डिस्प्ले पर मैं, मैं पहले केस टाइटल क्लियर करूंगा, आफ्टर डेट उस जजमेंट में क्या क्लैरिफिकेशन दी गई थी वो चीज मैं आपको क्लियर करूंगा। देखिएगा, पहला केस टाइटल था हमारा, वेट अ मिनट, जी हां, पहला केस टाइटल था हमारा Manjunath versus state of Karnataka. इसका साइटेशन नंबर है 2023 INSC 978। अब ध्यान दीजिएगा, केस टाइटल के बाद आपको जजमेंट बताई जाती है। यहां पर बात करते हैं इंक्रिमिनेटरी ऑब्जेक्ट्स, यानी कि वह ऑब्जेक्ट, वह चीजें, वह वस्तु जो किसी क्राइम से हुआ जाना सजेस्ट करती है। उदाहरण के तौर पर मैंने किसी का मर्डर कर दिया, साथ में एक चाकू पड़ा मिला जिस पर खून लगा है, वो इंक्रिमिनेटरी ऑब्जेक्ट्स है। वो बता रहे हैं कि इस चाकू का यूज करते हुए मैंने किसी का मर्डर किया होगा। अब यहां पर बताया है ऑनरेबल Supreme Court ने कि जो इंक्रिमिनेटरी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, जब उनको डिस्कवर किया जाता है किसी ऐसी जगह से जो पब्लिक एसेसिबल है, यानी कि जहां पर पब्लिक नॉर्मली आती जाती रहती है, ऐसी कंडीशन में उसको सोलली केवल उस एक एविडेंस को अकेला यहां पर हम ध्यान में रखते हुए किसी भी आरोपी को गिल्टी साबित नहीं कर सकते। जी हां, अगर वो केवल ऐसा साधन है जो किसी पब्लिक प्लेस पर पड़ा मिला है, जहां पर पब्लिक नॉर्मली आती जाती रहती है, नॉर्मली एसेसिबल है, तो कुछ अकेले एविडेंस के तौर पर हम किसी भी एक्यूज को गिल्टी साबित नहीं कर सकते। यहां पर आपको पता होगा, अगर आप इंडियन स्टेटमेंट से किसी चीज की रिकवरी हो रही है, कोई ऑब्जेक्ट फाइंड आउट हो रहा है, तो उतनी इंफॉर्मेशन रेलिवेंट मानी जाएगी जितनी इंफॉर्मेशन में वो ऑब्जेक्ट रिकवर हुआ है। तो उसी चीज से रिलेटेड ये जजमेंट है कि ऐसी कंडीशन में जो ये फैक्ट है कि कोई डिस्कवर हुआ है कोई ऑब्जेक्ट वहां पर, केवल उसी चीज को वहां पर रेलिवेंट माना जाएगा। पर अगर वो ऐसा कोई डॉक्यू, वो ऐसा कोई ऑब्जेक्ट है जो नॉर्मल पब्लिक प्लेस पर है, नॉर्मल ऐसी जगह पर है जो पब्लिक के एसेसिबल में है इजीली, तो उसको हम वहां पर गिल्टी नहीं साबित कर पाएंगे। किसको? किसी भी एक्यूज्ड को। अब ध्यान दीजिएगा, हो सकता है कोई जजमेंट आपको क्लैरिफाई ना हो, मुझे आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं दोबारा से वो जजमेंट क्लियर कर दूंगा। अब अगला केस लो आता है हमारा M S Rajasthan art emporium versus Kuwait Airways. इसका साइटेशन नंबर है 2023 एस सी 975। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर हमारे ऑनरेबल Supreme Court ने एक कंज्यूमर डिस्प्यूट था उससे रिलेटेड बात की है। यहां पर कहा है कि अगर एक पार्टी कोर्ट से रिलीफ पाना चाहती है, कोर्ट से किसी चीज को लेकर रिलीफ मानना चाहती है, और अगर उसने उस रिलीफ के लिए प्रेयर ही नहीं मेंशन की, तो वहां पर वो उस रिलीफ की हकदार नहीं होगी। अगर आपने कभी देखा हो कोई केस फाइल किया जाता है, सूट फाइल किया जाता है, तो उसके अंदर आपने दो पॉइंट अलग से देखे होंगे।
एक होता है प्रिलिमिनरी ऑब्जेक्शन, यहां पर जहां पर हम अपनी स्टोरी लिखते हैं ये ये हुआ, और आखिरी में प्रेयर मेंशन की जाती है। तो ऑनरेबल Supreme Court ने कहा अगर एक कंज्यूमर डिस्प्यूट है और प्रेयर में आपने वो पर्टिकुलर रिलीफ नहीं मांगा, कौन सा रिलीफ, जो आप रिलीफ पाना चाहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में उस रिलीफ पाने के आप हकदार नहीं होंगे। Particularly here we are talking about the consumer dispute and you must know the relevant judgment name is MS Rajasthan and Emporium versus Kuwait Airways. बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, पूछी जा सकती है। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लॉ है हमारा Sheikh Uzma Firoz Hussain versus state of Maharashtra. इसका साइटेशन नंबर है 2023 एस सी 978। अब आगे बढ़ते हैं, देखिएगा यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने कहा कि हर कोर्ट जो हमारे देश में है उनके सामने काफी ज्यादा पेंडेंसी है केसेस की, यानी कि केस काफी ज्यादा पेंडिंग पड़े हैं। ऐसी कंडीशन में जो हमारे Supreme Court है या जो हमारे हाई कोर्ट है उन्हें किसी भी केस को टाइम बाउंड करने से बचना चाहिए। क्यों? ऐसी कंडीशन में अगर कोई बहुत ही ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस कोर्ट के सामने आ रहे हैं तभी कोर्ट इस तरीके से किसी केस को टाइम बाउंड करे। टाइम बाउंड क्या होता है? ऑनरेबल Supreme Court या हाई कोर्ट के सामने रिट डालकर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के तहत आर्टिकल 21 जो स्पीडी ट्रायल के बारे में बात करता है उसके तहत किसी भी केस को टाइम बाउंड करा लिया जाता है, 6 महीने साल भर के अंदर उसका निपटारा हो जाता है। तो ऑनरेबल Supreme Court कहता है कि ऑलरेडी इतने केस अगर पेंडिंग है तो कोर्ट को यहां पर बचना चाहिए कि किसी भी केस को टाइम बाउंड ना करे। हां, अगर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस वाला केस आ रहा है तो वहां पर वो बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लॉ है हमारा J Johnson versus S Seelanraj. इसका यहां पर साइटेशन नंबर देखिएगा 2023 एस सी 979। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए उन्होंने कहा कि अगर यहां पर कोई डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स चल रही है किसी एडवोकेट के खिलाफ तो यहां पर जो हमारी बार काउंसिल है उसे स्पेसिफिकली इंग्लिश ट्रांसलेशन के लिए किसी इंग्लिश ट्रांसलेटर को बुलाना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि जो बार काउंसिल है उन्होंने इंग्लिश ट्रांसलेशन के जो डॉक्यूमेंट है उसके लिए कॉल करनी अनिवार्य होगी ट्रांसलेटर को। कब? जब कोई डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग वहां पर चल रही हो। इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस अपडेट थी तो पता होनी जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लो है हमारा Munshi Ramappa versus N Rama Reddy. Citation number देखिएगा 2023 एस सी 987। अब देखिए यहां पर बात की थी एग्रीमेंट टू सेल के बारे में। अब ये इशू बहुत से लोगों का रहता है, हम सभी लोग जानते हैं जब आज के समय में भी लोग प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो इन डॉक्यूमेंट से खरीदते हैं, जैसे कि agreement to sale, general power of attorney, will वसीयत, पोजेशन लेटर आ जाता है, हमारा एफिडेविट आ जाता है, एक पेमेंट रिसिप्ट होती है, पर कोई भी पक्का कागज नहीं बनवाते। जैसे सेक्शन 17 बताता है, या फिर अगर आप ये हमारा section transfer of property act का सेक्शन 54 देखें जो बात करता है प्रॉपर सेल के बारे में, तो अगर आप वहां पर देखें तो बताया कि कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी जिसकी वैल्यू 100 रुपए से अधिक है तो उसको केवल रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट के माध्यम से ही कराया जाएगा। और सेक्शन 17 बताता है कि रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट कौन-कौन से हो सकते हैं। और सेक्शन 49 रजिस्ट्रेशन एक्ट कहता है कि अगर उनको रजिस्टर्ड नहीं कराया तो एविडेंस के तौर पर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। अब लोगों का क्वेश्चन आता है एग्रीमेंट टू सेल को लेकर। ऑनरेबल Supreme Court ने फिर से दोहराया, देखिएगा फिर से दोहराया यहां पर कि जो एग्रीमेंट टू सेल है वो किसी भी प्रकार का ओनरशिप राइट, किसी भी प्रकार का मालिकाना हक का अधिकार किसी के फेवर में नहीं घोषित करता। क्या? एग्रीमेंट टू सेल। ऐसी कंडीशन में एक एग्रीमेंट टू सेल को हम कन्वेंस का डॉक्यूमेंट नहीं मान सकते, यानी कि जिसके थ्रू प्रॉपर्टी सेल परचेज हो हम उसे नहीं मान सकते। ऐसी कंडीशन में यह डॉक्यूमेंट किसी भी प्रकार का ओनरशिप या टाइटल किसी के फेवर में ट्रांसफर कर ही नहीं सकता। और यह चीज हमारे ऑनरेबल जस्टिस विक्रम नाथ और ऑनरेबल जस्टिस राजेश बिंदल ने दोबारा से क्लियर की। क्या क्लियर हुआ है? एग्रीमेंट टू सेल, जीपीए जो हमारा होता है, विल वसीयत, ये किसी भी प्रकार की प्रॉपर्टी को सेल परचेज करने के लिए यूज नहीं किया जाता। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लो है हमारा Ramakant Singh and others versus state of Jharkhand and other. इसका साइटेशन नंबर है 2023 एस सी 988। अब आगे देखिएगा, यहां पर बताया है कि जो हमारे जुडिशियल मजिस्ट्रेट्स होते हैं वो किसी भी प्रोटेस्ट पिटीशन को एंटरटेन नहीं कर सकते, उसकी सुनवाई नहीं कर सकते। कब की बात कर रहे हैं स्पेसिफिकली? जब यहां पर वो कोई ऑर्डर पास हुआ है कोग्निजेंस लेने के लिए, मतलब कि किसी भी सिचुएशन में कार्रवाई करने के लिए अगर ऑर्डर पास हुआ है, कब? किसी फाइनल रिपोर्ट के लगने के बाद। यानी कि अगर एक फाइनल रिपोर्ट यहां पर पुलिस ऑफिसर ने या आईओ ने फाइल कर दी, उसके बाद यहां पर जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने कोग्निजेंस का आदेश दे दिया, तो यहां पर वो प्रोटेस्ट पिटीशन की सुनवाई नहीं कर सकते। यह चीज ऑनरेबल Supreme Court ने यहां पर लेटेस्ट जजमेंट में क्लैरिफाई की। जो हमारे चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट हैं, अगर वो कोग्निजेंस ले लेते हैं किसी भी एक्यूज के अगेंस्ट में जो यहां पर मर्डर के दोषी हैं ऑफेंस के अंदर, और वहां पर फाइनल रिपोर्ट अगर फाइल कर दी गई है क्राइम इन्वेस्टिगेशन टीम की तरफ से, तो वहां पर देखिए चीफ जुडिशियल ऑफिसर जो हेड होते हैं हमारे, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट हेड माने जाते हैं मजिस्ट्रेट्स के, अगर वो वहां पर कोग्निजेंस ले लेते हैं तो दूसरा मजिस्ट्रेट प्रोटेस्ट पिटीशन की सुनवाई नहीं कर सकता। यह चीज यहां पर बड़ी इंपॉर्टेंट यहां पर साबित की गई। ध्यान रखिएगा, केस टाइटल बड़ा इंपॉर्टेंट केस है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लो है हमारा M S India Glassons Limited and another versus Micro Small Enterprises Facilitation Council. यहां पर ध्यान दीजिएगा, इसका साइटेशन नंबर है 2023 एससी 992। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने बात की है रिट पिटीशन के बारे में। कब? जब कभी भी यहां पर एक अवार्ड पास किया गया है, किसकी तरफ से पास किया गया है ध्यान दीजिएगा, Facilitation Council under the Micro Small and Medium Enterprise Development. ऐसी कंडीशन में अगर वो कोई अवार्ड पास कर देती है तो उसके अगेंस्ट में क्या नहीं हो सकता, कोई भी रिट पिटीशन नहीं फाइल की जा सकती। अगर यहां पर जो हमारी एमएसएमईडी है वो कोई अवार्ड पास करती है किसी भी विक्टिम किसी भी यहां पर फेवर में, तो उसके अगेंस्ट में रिट पिटीशन नहीं फाइल हो सकती। यह यहां पर क्लैरिफाई किया गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लो है हमारा Hazari Lal dead through legal representative versus Ramesh Kumar. इसका साइटेशन नंबर है 2023 एससी 994। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर Supreme Court ने क्या किया, एक डिक्री को असाइड कर दिया, डिक्री को सेट असाइड कर दिया, खत्म कर दिया। क्या कहते हुए, जो सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के अंदर फाइल की गई थी, ऐसी कंडीशन में क्या हुआ, देखिए यहां पर मैं शुरू से बताता हूं ताकि बेटर तरीके से समझ सके। यहां पर एक एग्रीमेंट टू सेल हुआ था। एग्रीमेंट टू सेल कब हुआ था, 1986 में। उसके बाद एक केस डाला गया 1999 में। कितने सालों बाद, यहां पर करीबन करीबन 13 सालों बाद, जिसके अंदर जिसके फेवर में एग्रीमेंट टू सेल था, कोर्ट ने उसी के फेवर में डिक्री कर दी। अब यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने उस डिक्री को सेट असाइड, उसको अमान्य ठहरा दिया। क्यों क्यों उस डिक्री को अमान्य ठहरा दिया स्पेसिफिक परफॉर्मेंस की? क्योंकि 13 साल के लंबे डिले के बाद उस केस को फाइल किया गया था और जो डिले का कारण था वो कोई सफिशिएंट कॉज वहां पर नहीं था, जिसकी वजह से कोर्ट ने यह पाया कि यहां पर आप अपनी मर्जी से कभी भी उठकर कोई भी केस फाइल नहीं कर सकते, आपको लिमिटेशन टाइम का ध्यान रखना ही पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लॉ है हमारा Priya Indoria versus state of Karnataka. इसका साइटेशन नंबर है 2023 एस सी 996। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर एक बड़ा अच्छा केस लॉ है। यह बात करता है हाई कोर्ट सेशन कोर्ट के बारे में, जो यहां पर एंटीसिपेटरी बेल प्रोवाइड कराते हैं। कब? जब एक एफआईआर रजिस्टर्ड हो रही है दूसरे स्टेट में। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर एफआईआर किसी दूसरे स्टेट में हो रही है और एंटीसिपेटरी बेल के लिए किसी दूसरे जुरिस्डिक्शन वाले कोर्ट के सामने अप्लाई किया जा रहा है। अब लोगों का क्वेश्चन होगा कि सर कैसे दूसरे स्टेट की जुरिस्डिक्शन एक कोर्ट एंटरटेन कर सकता है? अब यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने यही बड़ी जजमेंट पास की। ऑनरेबल Supreme Court ने यहां पर उनका भी रेफरेंस दिया गया, वहां यही होल्ड किया गया कि अगर यहां पर, मैं शुरू से बताता हूं देखिएगा ताकि बेटर अंडरस्टैंडिंग हो। देखिए पहले बहुत सी जजमेंट थी, जैसे कि पटना हाई कोर्ट ने यहां पर रिसेंट में फाइल किया, इसके अलावा ऑनरेबल कलकत्ता हाई कोर्ट की जजमेंट थी, देखिएगा जजमेंट का नाम, जहां पर पहले यही हेल्ड किया जाता था, पहले की बता रहे हैं कि जो ऑनरेबल हाई कोर्ट है वो दूसरे जुरिस्डिक्शन वाले एरिया के अंदर कोई भी एंटीसिपेटरी बेल नहीं प्रोवाइड करा सकता, पहले ये चीज थी। अब ऑनरेबल Supreme Court के ने कहा जी नहीं, जो हमारे हाई कोर्ट है या सेशन कोर्ट है उनके पास ये पावर है कि वो इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल दे सकते हैं। जी हां, भले जो एफआईआर रजिस्टर्ड हुई है वो किसी दूसरे स्टेट में हुई है। समझ सकते हैं कितनी बड़ी जजमेंट है, क्यों ध्यान देना जरूरी है, प्लीज इसको स्पेसिफिकली ध्यान दीजिएगा। अगर एक स्टेट में एफआईआर है तो दूसरे जुरिस्डिक्शन वाला सेशन कोर्ट, शुभ रात्रि पृथ्वीराज जी, तो दूसरे स्टेट का सेशन कोर्ट हाई कोर्ट भी वहां पर इंटरिम एंटीसिपेटरी बेल प्रोवाइड करा सकता है। बड़ा इंपॉर्टेंट केस लॉ है, प्लीज ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। प्रिया इंदौरिया जो प्रेजेंट सेम केस है वर्सेस स्टेट ऑफ कर्नाटका 2023 एससी 996। अब इसके अंदर देखिएगा, यहां पर Supreme Court ने और कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट दी। वहां पर कहा कि जो पुलिस है वो यहां पर किसी भी पर्टिकुलर व्यक्ति को अरेस्ट करने के लिए, रिमांड के लिए, जब वहां पर जिसको अरेस्ट किया जा रहा है वो अपने जूरिस्डिक्शन से बाहर, यानी कि पुलिस अगर यूपी की है, दिल्ली में आके किसी को अरेस्ट कर रही है, तो पुलिस का जो जूरिस्डिक्शन एरिया वो बाहर हो चुका है। तो ऐसी कंडीशन में जहां पर वो ऑफेंस रजिस्टर्ड हुआ है, ऐसी कंडीशन में क्या होगा, अगर पुलिस यहां पर किसी को अरेस्ट कर रही है तो पुलिस को लिए यह जरूरी होगा कि वहां पर वो एक्यूज को जो उसका जुरिस्डिक्शन एरिया है, जहां पर वो क्राइम हुआ है, वहां पर उसे क्या करे, ट्रांसफर करें जहां से उसको अरेस्ट हुआ है। ऐसी कंडीशन में जो हमारा आर्टिकल 22 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बात करता है उसका पुलिस को ध्यान रखना अनिवार्य होगा। गुड इवनिंग एलिवा। बेसिकली यहां पर यही बताया है कि अगर पुलिस किसी दूसरी जगह किसी एक्यूज को अरेस्ट करती है और दूसरी किसी दूसरी जगह पर एफआईआर रजिस्टर्ड है, तो पुलिस वहां पर उस एक्यूज को अरेस्ट करके जहां पर एफआईआर रजिस्टर्ड है वहीं उस जुरिडिक्शन एरिया में लेके जाएगी। आर्टिकल 22 जिसका रेफरेंस दिया गया था, protest against arrest and detention in certain cases, जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बात करता है। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लो है हमारा मोतुरु नालिनी कंठ वर्सेस गांडी काली प्रसाद। इसका साइटेशन नंबर देखिएगा 2023 एससी 998। यहां पर ध्यान दीजिएगा, ऑनरेबल Supreme Court ने मंडे को यानी कि 20/11/2023 को, ये ध्यान रखिएगा खाली डेट, यही हेल्ड किया कि अगर आप किसी विल की जेन्युइननेस, क्या वो ओरिजिनल है, कोई गड़बड़ी तो नहीं है, ये चीज वहां पर एनालाइज कराना चाहते हैं, तो यहां पर यह नहीं होगा कि आप किसी भी रैंडम विटनेस को उठाकर ले आए जो ये बात बोले कि विल के अंदर जो अटेस्टिंग विटनेस है हमने खुद देखा है उसको साइन करते हुए। देखिए, अगर आप इंडियन एविडेंस एक्ट का सेक्शन 68 देखते हैं तो वो बात करता है कि एटलीस्ट दो अटेस्टिंग विटनेस में से किसी एक को कोर्ट में बुलाओ, उनको एनालाइज करो और वहां से यह चीज क्लैरिफाई होगा कि जो टेस्टेटर है, वसीयत करता है, उसने उस विल को सही तरीके से अटेस्ट किया है, सही तरीके से बनाया नहीं। ऐसी कंडीशन में अगर दोनों ही अटेस्टिंग विटनेस नहीं पा रहे तो सेक्शन 69 यूज होता है इंडियन एविडेंस एक्ट का, जो कहता है कि ऐसी कंडीशन में जो अटेस्टिंग विटनेस की हैंडराइटिंग है उसको प्रूव करो। पर अगर अटेस्टिंग विटनेस की हैंडराइटिंग को प्रूव ना करके कोई तीसरा इंसान खड़ा कर दिया जाए जो ये बोले कि हमने खुद देखा है अटेस्टिंग विटनेस को साइन करते हुए, तो क्या वो सफिशिएंट रहेगा विल को जेन्युइन साबित करने के लिए? ऑनरेबल Supreme Court ने कहा जी नहीं, अगर कोई भी थर्ड विटनेस उठकर यह बोलेगा कि हमने देखा है विल में जो अटेस्टिंग विटनेस है उसी ने साइन किए, ये चीज वहां पर इनफ नहीं मानी जाती। तो जो सेक्शन 69 है इंडियन एविडेंस एक्ट का, वो इसी तरीके से डील करता है कि जो डॉक्यूमेंट है उनकी ऑथेंटिसिकेटिंग कितने ओरिजिनल है, जहां पर कोई भी अटेस्टिंग विटनेस नहीं पा रहा, तो ऐसी कंडीशन में जो अटेस्टेशन है विल का वो एटलीस्ट वन अटेस्टिंग विटनेस को साबित करना पड़ेगा। कैसे साबित करना पड़ेगा? इन हिज हैंडराइटिंग, जो मैंने अभी अभी आपको बताया section 69 of Indian evidence act. ऐसी कंडीशन में वहां पर अगर उसे साबित नहीं किया जा रहा और केवल थर्ड इंसान आप खड़ा करके ये कह रहे हैं कि इन्होंने देखा है कि अटेस्टिंग विटनेस नहीं साइन किए, वो इनफ वहां पर नहीं होगा।
आपने अगर मेरी वीडियो नहीं देखी, मैं एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊंगा। अगर आप मैसेज करते हैं कि विल वसीयत को किन किन प्रोविजन से कोर्ट में साबित किया जाता है, अगर आप मुझे कमेंट करते हैं सेपरेट वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आ जाऊंगा। सेक्शन 69 जब यहां पर अटेस्टिंग विटनेस नहीं मिल रहा है, जो मैंने अभी अब आपको क्लियर किया। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लॉ है हमारा P Kishore Kumar versus Vittal K Patrakar, citation number है 2023 एस सी ट्रिपल नाइन। अब ध्यान दीजिएगा, अगर आप सीरीज देखते हैं, जैसे कि मैं आपको बता दूं 999, 103, आपको पता होना जरूरी है, 1105, ये यहां पर दर्शाती है कि मैं सभी लेटेस्ट जजमेंट ही ला रहा हूं। ऐसा नहीं कि कोई भी पुरानी जजमेंट उठाई और आपको पढ़ा दी। जो नवंबर मंथ की लेटेस्ट है, स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, वो ला रहा हूं। इसके बाद 2023 की जजमेंट लेकर आऊंगा। कंप्लीट तैयारी मेरी तरफ से होगी जजमेंट्स की। माइनर लॉज भी मैं कवर कराऊंगा फाउंडेशन बैच में। जो एमपी जुडिशियल सर्विस की तैयारी करें, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, उनको मैं 23 तारीख से पढ़ाने वाला हूं। कहां पर? Testbook की एप्लीकेशन पर। तो आप मेरे साथ कनेक्टेड हो जाए, कंप्लीट तैयारी कराते हैं हम। यहां पर देखिएगा, यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने दोहराया था कि जो रिवेन्यू रिकॉर्ड होते हैं, रिवेन्यू रिकॉर्ड मतलब जमाबंदी, दाखिल खारिज, म्यूटेशन वगैरह, म्युनिसिपल टैक्स रिसिप्ट, ये सब, ये टाइटल के डॉक्यूमेंट नहीं माने जाते। इनसे किसी भी संपत्ति का मालिकाना हक नहीं दर्शाया जा सकता। Supreme Court ने यहां पर हेल्ड किया कि अगर एक इंसान के नाम पे बस म्यूटेशन है, यानी कि दाखिल खारिज है, तो वहां पर वो जो रिवेन्यू रिकॉर्ड है किसी भी प्रकार का टाइटल साबित नहीं करता किसी भी ओनर के फेवर में। सिंपल सी बात है, पहले भी जजमेंट ला चुका हूं, जो जो मेरे चैनल से कनेक्टेड है उनको भी पता होगा, mutation is not the proof of ownership. Mutation से किसी को मालिक घोषित नहीं किया जा सकता। वही चीज ऑनरेबल Supreme Court ने यहां पर दोहराई कि अगर यहां पर हम देखें तो कोर्ट ने ऑब्जर्व किया जो म्यूटेशन है रिवेन्यू रिकॉर्ड का, ना ही वो कोई क्रिएट करता है, ना ही एक्सटिंग्विश करता है किस चीज को, टाइटल को, किसी भी पार्टी के फेवर में। यह चीज यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने दोबारा दोहराई। अगला केस लो है हमारा Pawan Kumar versus state of Uttar Pradesh. इसका साइटेशन नंबर है एस सी 1003। जो जो कनेक्ट होते जा रहे हैं सभी लोगों को नमस्कार, कमेंट अपना जरूर कीजिए। देखिए यहां पर बात की गई है ऑनरेबल Supreme Court ने जुवेनाइल्स के बारे में। जुवेनाइल वो जिनकी उम्र 18 वर्ष से कम होती है। अब ऐसी कंडीशन में ऑनरेबल Supreme Court ने कहा कि एक जो जुवेनाइल था, यानी कि उस पर पहले केस हुआ था, उसको 27 साल बाद कन्विक्ट किया गया, 27 साल बाद उसको दोषी ठहराया गया, जहां पर उसके ऊपर असोल्ट एंड मर्डर का केस चल रहा है जो 1995 में हुआ। ध्यान दीजिएगा, ऐसी कंडीशन में जो हमारा पहले जुवेनाइल जस्टिस एक्ट होता था 1986, उस जब वो फोर्स में आया था, पहले जब होता था यही अप्लाई होता था। तो ऐसी कंडीशन में क्या हुआ, यहां पर जो पहले एज थी वो 16 साल थी जुवेनाइल की, जो बढ़ाकर 18 साल कर दी गई। कब? जब जे जे एक्ट 2000 हुआ। पहले कितना था? जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 1986, जिसमें जुवेनाइल की एज कितनी थी? 16 साल। जब इस एक्ट को 2000 में अमेंड किया तो ये एज बढ़ाकर 18 साल कर दी। तो यहां पर जो एक्यूज्ड है उसकी मेडिकल रिपोर्ट बता रही है कि उसकी एज 19 साल है, स्कूल रजिस्टर बता रहे हैं उसकी एज 16 साल है, जबकि जो पंचायत के कागज है वो दिखा रहे हैं 20 साल है। तो ऑनरेबल Supreme Court ने कहा था कि मैक्सिमम एक ईयर का तो हम एक्सेप्शन मान सकते हैं अगर ऐसे रिकॉर्ड्स में गड़बड़ी है, कोई ज्यादा कोई कम बता रहे हैं, तो अगर एक ईयर का एक्सेप्शन माना जाए तो वहां पर उसको जुवेनाइल होने की वजह से रिलीफ मिल जाएगा। पर एक ईयर का एक्सेप्शन देने के बाद भी अगर रिलीफ नहीं मिल रहा तो वहां पर कोई भी उनकी हेल्प नहीं हो सकती। आगे बढ़ते हैं, अगला केस लो है हमारा नन्हे वर्सेस स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश। इसका साइटेशन नंबर है 2023 एस सी 1005। अब ध्यान दीजिए, यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने डॉक्ट्रिन ऑफ ट्रांसफर मेलाइस की बात की है। अब जो जो स्टूडेंट ऑलरेडी जानते हैं IPC offence against the human body, वहां पर डॉक्ट्रिन ऑफ ट्रांसफर मेलाइस है। मुझे बताइएगा कौन सा सेक्शन है, जल्दी बताएं। एलिवा, मोनिका, रजनीश, किस जल्दी से, मैं वेट कर रहा हूं, देन हम इसमें आगे बढ़ते हैं। Anyone? No one? Doctrine of transfer malice किस प्रोविजन में बताया गया है आईपीसी के? कोई बताएगा यहां पर? एनीवन? कोई भी नहीं है? सॉरी सर, कोई बात नहीं, मैं बता देता हूं आपको। पहले बता देते हैं जो डॉक्ट्रिन ऑफ, आपको तो एलिवा मैं अनअकैडमी पर स्पेशली पढ़ा चुका हूं, ये वाला प्रोविजन मुझे याद है। जो डॉक्ट्रिन ऑफ ट्रांसफर मेलाइस है, जिसके तहत एक अपीलियंट को इस प्रेजेंट केस में 302 आईपीसी मर्डर के तहत लाइबल ठहराया गया, जहां पर जो दोषी था, अपीलियंट था, वो कहता है कि मुझे यहां पर इस इंसान को मारने की इंटेंशन थी नहीं, मैं तो किसी और को मार रहा था, गोली इसको लग गई। अब ऐसी कंडीशन में वो कह रहा है कि मुझे इसको मारना था ही नहीं, तो मुझे इसके लिए क्यों दोषी ठहराया जाए। यहां पर वो इसी चीज को लेकर आर्ग्यूमेंट्स कर रहा था। तो यहां पर कोर्ट ने कहा कि हम इस चीज के लेकर कोई डिफरेंस नहीं मानते कि यहां पर आप इसको मारना चाह रहे थे या किसी और को। अगर आपका मोटिव हत्या करना था तो वो हत्या ही माना जाएगा। हाँ, अगर आप ए नाम के व्यक्ति को मारना चाहते थे और गलती से बी नाम को मार दिया तो यह माना जाएगा कि आपका जो ऑफेंस है, अपराध है, वो ट्रांसफर होकर ए पर ही शिफ्ट हो गया। इसी को कहा जाता है डॉक्ट्रिन ऑफ ट्रांसफर मोलाइज, जो इंडियन पीनल कोड के सेक्शन 301 में बताया है, जहां पर अगर एक इंसान किसी दूसरे व्यक्ति की हत्या करने गया और गलती से दूसरा मार दिया, तो जो दूसरा मारा है उसको इसी तरीके से देखा जाएगा कि हाँ वो उसी को मारने आया था, वो कल्पेबल होमोसाइड या कोई अदर रिलैक्सेशन वहां पर नहीं मांग सकता, वो तब भी वहां भी मर्डर के लिए लाइबल माना जाएगा। इसी को doctrine of transfer of malice कहा जाता है, जहां पर मोटिव देखा जाता है, इंसान नहीं। अगर उसके पीछे मेंसरिया था यानी कि क्रिमिनल इंटेंशन थी मर्डर की, तो वो लाइबल माना जाएगा मर्डर के तब भी। ये चीज यहां पर आपको आगे बढ़ते हैं। अगला केस लो है हमारा शकील अहमद वर्सेस सैयद अफलाक हुसैन। इसका साइटेशन नंबर है 2023 एससी 1009। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने रिसेंटली यही हेल्ड किया कि देखिए किसी भी प्रकार का टाइटल यहां पर हम ट्रांसफर नहीं कर सकते किसी भी अचल संपत्ति के अंदर। कब? जब यहां पर वो केवल और केवल एग्रीमेंट टू सेल या जीपीए की बात कर रहे हो। देखिए कितना इंपॉर्टेंट चीज है, अगर एग्रीमेंट टू सेल या जीपीए की बात हो रही है, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक और जजमेंट जो नवंबर में ही आई थी उसी चीज से रिलेटेड ये दूसरी जजमेंट आ गई, एग्रीमेंट टू सेल या जीपीए से किसी के फेवर में भी ट्रांसफर नहीं होती ओनरशिप। एक कमेंट आया है, real world if grandfather gift a ancestral property to his daughter in 1987, now I am his grandson, can I claim the property in his joint possession? देखिए कई फैक्टर हैं आपके में, आप बता रहे हैं एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है। पहली बात, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को गिफ्ट नहीं किया जा सकता। अगर गिफ्ट किया भी जा रहा है तो केवल एक स्मॉल पोर्शन दिया जाता है, यह रूल होता है। सेकंड चीज, एंसेस्ट्रल है तो पार्टीशन होने के बाद जिसके हिस्से में जो सेपरेट हिस्सा आया है केवल उसी को गिफ्ट कर सकते हैं। तीसरी चीज, अगर आज उस समय जब ये प्रॉपर्टी गिफ्ट दी जा रही थी आपका जन्म हो चुका था, तो बाय बर्थ आप एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के हकदार हैं, तो आज भी आप क्लेम कर सकते हैं। अगर आपका बर्थ नहीं हुआ था तो कोशिश करें कुछ ऐसे इंसान से क्लेम डलवाएं जो उस समय प्रेजेंट था और उसका राइट वहां पर वॉयलेट किया गया है। तो इससे आप समझ गए होंगे रियल वर्ल्ड कि आपको क्या करना है।
आगे बढ़ते हैं, अगला केस लॉ है हमारा Vijay versus Union of India. इसका साइटेशन नंबर है 2023 SC 1022। It almost 50 part of the land, that that's a wrong. आप एक काम कीजिएगा, कॉल बुक करके मुझसे कनेक्ट कीजिए, मैं आपका पूरा केस एक बार आपसे डिस्कस कर लूं। आफ्टर डेट मैं आपको बेटर गाइड करूंगा आपको क्या करना है। देखिएगा, Supreme Court ने हमारे 29 नवंबर को यही दोबारा से दोहराया कि अगर एक डॉक्यूमेंट है जिसको स्टैम्प्ड करना अनिवार्य है, जिस पर स्टैंप होनी अनिवार्य है, और अगर उसको प्रॉपरली तरीके से स्टैंप नहीं कराया गया तो उस डॉक्यूमेंट की जो कॉपी है वो सेकेंडरी एविडेंस के तौर पर यूज नहीं की जा सकती। अब यहां पर और हमारी जो बेंच थी उन्होंने ऑब्जर्व किया, अगर हमारा एक ऐसा दस्तावेज है जो सेक्शन 17 के तहत रजिस्टर, सॉरी यहां पर स्टैंप की बात चल रही है, जो इंडियन स्टैंप एक्ट के तहत स्टैंप होना अनिवार्य था और उसको प्रॉपरली स्टैंप नहीं कराया गया, तो ऐसी कंडीशन में कानून साफ कहता है कि जो उस दस्तावेज की कॉपी है उसको हम सेकेंडरी एविडेंस के तौर पर एक्सेप्ट नहीं कर सकते। नाउ अब मैं आपको बताऊं, देखिए जब कभी भी कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कोर्ट में प्रेजेंट होता है तो वो प्राइमरी यानी कि मेन एविडेंस माना जाता है। जब उसकी ट्रू कॉपी पेश की जाती है तो वो सेकेंडरी एविडेंस होता है। तो ये बताते हैं कि अगर एक डॉक्यूमेंट है जिसको स्टैंप करवाना अनिवार्य था, अगर उसी को स्टैंप नहीं कराया और उसकी कॉपी और लेकर आ गए कि चलो सर ओरिजिनल तो नहीं मिल रहा है, सेकेंडरी ले लो, सेकेंडरी एविडेंस मान लो, जी नहीं, अगर वो स्टैंप ही नहीं है तो उसकी सेकेंडरी एविडेंस के तौर पर कॉपी भी एक्सेप्टेड नहीं होगी। वही तो यहां पर ऑनरेबल Supreme Court ने क्लैरिफाई की थी। क्लियर हो रहा है आप लोगों को या कोई कंफ्यूजन है प्लीज मुझे बता दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा अगला केस लॉ है Shivmani and another versus state representative by inspector of police. इसका साइटेशन नंबर है 2023 SC 1024। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर हमारे ऑनरेबल Supreme Court ने 28 नवंबर 2023 को एक जजमेंट पास की, जहां पर अटेम्प्ट टू मर्डर के अंदर क्या किया, किसी की जो कन्विक्शन थी, कब, जब वहां पर, मतलब मैं आपको बता देता हूं, यहां पर एक इंसान पर अटैक किया गया हत्या का प्रयास करने के लिए, जैसा कोर्ट बताता है, और वो वहां पर बच गया, तो उसके ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर लगाया गया कि इसने हत्या का प्रयास किया। तो ऑनरेबल Supreme Court ने जो अटेम्प्ट टू मर्डर के चार्जेस थे उसको सेट असाइड कर दिया, उसको डिसमिस कर दिया। कारण क्या बताया, ऑनरेबल Supreme Court ने कहा देखिए दो इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं जो मर्डर जैसे केसेस में, अटेम्प्ट टू मर्डर जैसे केसेस में देखने जरूरी है। पहला, कि यहां पर रिपीटेड और सेवरल ब्लोज होने चाहिए। मान लेते हैं किसी को चाकुओं से मारा जा रहा है तो केवल एक बार चाकू मार देना या उस पर कई बार चाकुओं से हमला करना, सेवरल ब्लोज होने चाहिए, कई बार हमला होना चाहिए मर्डर के लिए। दूसरी चीज, जो इंजरीज हुई हैं वो सिंपल नेचर की नहीं होनी चाहिए। अब ये दोनों चीज वहां पर देखनी अनिवार्य है जब किसी को मर्डर या अटेम्प्ट टू मर्डर के अंदर लायबल ठहराया जा रहा है। और प्रेजेंट केस में क्या था, यहां पर कोई भी रिपीटेड या सेवरल ब्लोज नहीं पाए गए थे। दूसरी चीज, जो इंजरीज हुई थी पीडब्ल्यू वन को और पीडब्ल्यू टू को, प्रोसिक्यूशन विटनेस सेकंड को, वो सिंपल थी नेचर में, सीरियस नहीं थी, ग्रीवियस नहीं थी। तो यहां पर यह चीज अपीलिएंट के फेवर में आई और इस चीज को देखते हुए से वहां पर 307 जो अटेम्प्ट टू मर्डर के अंदर लाइबल ठहराया जा रहा था, ऑनरेबल Supreme Court ने उसे अनसस्टेनेबल ठहरा दिया कि यह चीज अमान्य है। क्लियर हुआ आपको? बेसिकली ये दो पॉइंट देखने जरूरी है, रिपीटेड और सेवरल ब्लोज, सेकंड इंजरीज जो है वो सिंपल नहीं होनी चाहिए। ये दो पॉइंट हमेशा ध्यान रखने होते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर बात कर रही है अटेम्प्ट टू मर्डर, जो मैंने आपको बताई थी 307 में, 302 मर्डर होता है और 302 अटेम्प्ट टू मर्डर होता है। आगे बढ़ते हैं। अगला केस लो है हमारा विट्ठल मानिक खत्री वर्सेस सागर संजय कांबले। इसका साइटेशन नंबर है, साइटेशन नंबर इसमें नहीं दिया गया, इसका special leave petition criminal diary number है 34425 ऑफ 2023। सर बीच बीच में आवाज खराब आ रही है, क्या कोई आवाज को लेकर इशू है? मुझे भी लग रहा है कि लैक हो रहा है, बाकी बताइए सबको इशू हो रहा है क्या ये? अब देखिएगा, Supreme Court ने यहां पर जो ट्रांसजेंडर होते हैं, ट्रांसजेंडर वीमेन, जो अपना जो वीमेन पहले वो मैन होते हैं, वो ट्रांसजेंडर होकर वीमेन बन जाते हैं। यहां पर वो बताया कि अगर वो सेक्सुअल इंजरी करा, सर्जरी करवा रहे हैं अपनी, जहां पर वो पहले मैन थे और बाद में वीमेन बन गए, तो जो हमारा डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है जिसके अंदर एक टर्म है एग्रीव्ड पर्सन, जिसके अंदर एक वीमेन हमेशा मैन को लेकर कंप्लेंट करते हैं, तो वो यही कह रहे हैं कि जो ट्रांसजेंडर वुमेन है क्या वो उनको राइट मिलता है कि वो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के तहत खुद को एग्रीव्ड पर्सन दिखा सकती है? क्या यहां पर वो इंटरिम मेंटेनेंस की मांग कर सकती है डीवी कोर्स में? अब ये मैटर 2025 में लिस्ट होगा, पर अभी के लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को जानना अनिवार्य है। इस केस में यही डिस्काइज होना है, क्या होना है कि जो ट्रांसजेंडर वीमेन है जो सर्जरी के बाद वीमेन बनी है, ऐसी कंडीशन में क्या उनको ये अलाउड होगी कि वो डीवी एक्ट के अंदर, डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के अंदर खुद को एग्रीव्ड पर्सन दिखा सकती है? अभी फैसला नहीं आया है, 2025 में हियरिंग होगी। ये कुछ अपडेट है 4 से 5 जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जजमेंट्स क्लियर हो चुकी हैं। अब आखिरी में 4 से 5 इंपॉर्टेंट जजमेंट्स भी मैं क्लियर कर रहा हूं। अब देखिएगा, आगे देखते हैं।
अब इसमें Supreme Court ने कहा कि जो सिटीजन है उनके पास ये अधिकार नहीं होगा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनके फंड, उन्होंने ऑनरेबल Supreme Court को इलेक्टोरल बॉन्ड केस के अंदर ये बात क्लियर की। देखिएगा जो हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है आर वेंकटस्वामी, प्लीज ध्यान रखिएगा नाम आर वेंकटस्वामी बड़ा इंपॉर्टेंट है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हमारे, उन्होंने स्टेटमेंट दी भाई Supreme Court के सामने कि जो इलेक्टोरल बॉन्ड केस था हमारा, वहां पर यही कहा कि जो सिटीजन है उनको आरटीआई के अंदर यह अधिकार नहीं है कि आर्टिकल 19 सबसेक्शन 1 सब क्लोज ए के तहत वो वहां पर फंडिंग ऑफ पॉलिटिकल पार्टी का पता लगा सके। मैं आपसे ये जवाब जानना चाहता हूं, क्या हमें ये राइट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? यहां पर तो मना कर दिया गया कि सिटीजन को राइट नहीं है। आगे बढ़ते हैं, ये जो आर्टिकल 19 सब क्लोज 1 इस बारे में हम बात कर रहे थे। अब देखिएगा, अब यहां पर बात कर रहे हैं जो क्वीर कपल्स होते हैं। क्वीर कपल्स कौन होते हैं? सेम सेक्स वाले, मैन मैन साथ रहते हैं, वीमेन वीमेन साथ रहती हैं। वो जो क्वीर कपल्स होते हैं, यहां पर ऑनरेबल Supreme Court जान रहा है इस चीज को कि उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव हो रहा है, इवन दो यहां पर वो कोई तब भी प्रोटेक्शन उनके लिए नहीं ला रहा। इस चीज को देखते हुए एक review petition honourable Supreme Court के सामने डाली गई थी उनकी वर्डिक्ट के अगेंस्ट। अगर आपने अक्टूबर मंथ की लैंडमार्क जजमेंट का सेशन मेरा देखा हो तो आपको पता होगा मैंने बताया था queer couple, same sex couple ने यहां पर हमें कहा था कि हमारी जो मैरिजेस है ना उनको लीगलाइज करो, उनको लीगलाइज करो कि हाँ हम भी शादी कर सकते हैं। तो ऑनरेबल Supreme Court ने कहा जी नहीं, हमारे पास ये राइट नहीं है, तो लेजिस्लेचर होते हैं जो लॉ बनाते हैं, इस तरीके का लॉ पास करेंगे तो मान लेंगे, पर उनको तब भी प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए साथ रहने के लिए। पर अब यहां पर उन्होंने कहा क्वीर कपल ने कि ऑनरेबल Supreme Court तो जानता है हमारे साथ ऑलरेडी भेदभाव हो रहा है, इसके बावजूद भी कोई स्टेप नहीं ले रहा, और जो फैसला भी ऐसा दे दिया हम रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे सेम सेम सेक्स मैरिज। अब उस चीज को लेकर ये रिव्यू पिटीशन डाली गई। अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर जो रिव्यू पिटीशन डाली गई ऑनरेबल Supreme Court के सामने, एक जजमेंट थी, मैंने आपको क्लियर किया था, Suprio versus Union of India. जो भी स्टूडेंट है इस जजमेंट को प्लीज नोट डाउन कर ले, ये एग्जामिनेशन में आएगी, आएगी न किसी ना किसी में, नोट डाउन कर लीजिएगा मेरे शब्द, किसी ना किसी एग्जामिनेशन में आएगी Suprio versus Union of India. किस चीज को लेकर? Same sex marriage, queer couples को लेकर यह बात कर रही है। यहां पर क्या कहा, रिव्यू पिटीशन डाली गई है जहां पर चार पिटीशनर थे, उदित सूद सात्विक, लक्ष्मी मनोहरन, गगनदीप पॉल, जहां पर उन्होंने ऑनरेबल Supreme Court की जजमेंट में फॉल्ट बताया ये कहते हुए कि उनको कोई भी लीगल प्रोटेक्शन नहीं दी जा रही क्वीर कपल्स को। यहां पर इसको रिव्यू करो और जो डिस्क्रिमिनेशन हम फेस कर रहे हैं उससे रिलेटेड कोई चीज पास करो। प्लीज समझिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये।
अब लास्ट टॉपिक आता है हमारा, यहां पर यह कहा है हमारे honourable chief justice of India ने, डी वाई चंद्रचूड़ जी ने, कि जो दामिनी फिल्म का डायलॉग था ना, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, उसकी तरह यहां पर बेवजह तारीख लेने की वकील साहबों को कोई भी जरूरत नहीं है। देखिएगा यहां पर <clears throat> ऑनरेबल Supreme Court ने कहा कि हमें कोर्ट के अंदर यह तारीख पे तारीख वाला सीन नहीं चाहिए। यहां पर ऑनरेबल Supreme Court के सामने क्या हुआ, यहां पर एक एडवोकेट ने एक मैटर लगवाया था बड़ा अर्जेंट बताते हुए। कई बार मैं आपको बता दूं, ऑनरेबल Supreme Court या हाई कोर्ट के सामने, good evening S K aluminium, honourable Supreme Court या हाई कोर्ट के सामने एकदम मैटर लिस्ट नहीं होते, वहां पर आपको अर्जेंसी दिखाकर लिस्ट कराने पड़ते हैं। तो पहले तो वकील साहब ने अर्जेंसी दिखाते हुए मैटर को लिस्ट कराया और फिर उसी में एडजॉर्नमेंट मांग ले, नेक्स्ट डेट मांगने चले गए। तो यहां पर ऑनरेबल हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है डी वाई चंद्रचूड़, उन्होंने कहा यह तारीख पे तारीख वाला कंसेप्ट नहीं होना चाहिए। अगर कोई अर्जेंट मैटर है तो वहां पर इस चीज को सुनवाई सही तरीके से होनी चाहिए। तो जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उन्होंने जो मेंबर हैं बार के, उनसे यही रिक्वेस्ट करी कि इस प्रकार की बेवजह एडजॉर्नमेंट यहां पर कोर्ट के सामने नहीं मांगी जानी चाहिए जब तक वो बहुत ज्यादा नेसेसरी नहीं हो। अब दोस्तों आज का सेशन हमारा यहां पर एंड हुआ। मैंने नवंबर मंथ की जितनी भी लैंडमार्क जजमेंट थी कंप्लीटली ए टू जेड आपको क्लियर कर दी। ऐसा नहीं कि मैंने कोई इंपॉर्टेंट जजमेंट छोड़ दी हो, मैंने अक्टूबर मंथ की भी लैंडमार्क जजमेंट कवर कराई थी, नाउ नवंबर मंथ की भी landmark judgment complete A to Z cover करा के दी है, ताकि आप लोगों तक मैक्सिमम नॉलेज पहुंच सके। अब नवंबर के बाद हम कवर कराएंगे 2023 की जितनी भी बड़ी जजमेंट आई है। अब ये आप लोगों के लिए सबसे बड़ा सेशन होगा, कोशिश करेंगे एक सिंगल सेशन में ही कंप्लीट करा दे, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, जितना भी लगे, पर रोज रोज आपका टाइम ना ले, एक सेशन में कंप्लीट करा दे 2023 की सारी जजमेंट जो सभी स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट हो। अगर आप लोगों को हमारा आज का सेशन अच्छा लगा तो सेशन को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे साथ कनेक्टेड नहीं है तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर कनेक्ट हो सकते हैं, जहां पर सभी अपडेट्स आपको मिलती हैं। और जो भी स्टूडेंट फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना चाहता है ताकि अपनी Preparation मेरे साथ और अदर एजुकेटर्स के साथ मिलके एक्सट्रीम लेवल तक ले जा सके, तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर हमारे साथ कनेक्ट होकर फाउंडेशन बैच ज्वाइन कर सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए जय हिंद, गुड नाइट। चलते हैं, फिर से आप लोगों से हम मुलाकात करेंगे। Good night Rajneesh ji and good night to all. चलते हैं।